हाय दोस्तों, जानते हैं टनल नंबर तैंतीस की क्या कहानी है वह भूतिया है या नहीं, आइए जानते हैं। शिमला में इतने बड़े बड़े पहाड़ और वहाँ की वादियाँ इतनी सबको अच्छी लगती हैं कि वहाँ पे जाने का मन सभी को करता है। लेकिन आप लोगों ने कभी न कभी यह सुना होगा कि वहाँ पे जो टनल नंबर तैंतीस बनवाई गई थी, सब लोग उसे भूतिया क्यों कहते हैं, आपको अच्छी जानकारी देंगे। तब तक आप वीडियो पर बने रहिए। आइए जानते हैं टनल नंबर तैंतीस की क्या कहानी है और उसमें जाने से हर कोई क्यों डरता है। और यह टनल किस सन में बनवाई गई थी? यह टनल से अठारह सौ नवासी में अंग्रेज़ों द्वारा बनवाई गई थी, परंतु अंग्रेज़ उस जगह पर एक रेलवे लाइन बनाना चाहते थे। तो आपने यह सुना होगा कि रेलवे लाइन बनाते समय उसमें टनल बनती हैं तथा अंग्रेज़ों ने इस टनल को बनवाने के लिए बाहरी देशों से बड़े बड़े इंजीनियर बुलवाए थे और उसमें से एक इंजीनियर ने उस टनल के सामने आत्महत्या कर ली थी। यह टनल शिमला कार्ला मार्ग पर है, जो एकदम सीधी सुरंग बनाई गई थी, लेकिन जिसे पार करने के लिए ट्रेन को कम से कम दो मिनट का समय लगता है। यह यह सुरंग दुनिया की सबसे बड़ी सुरंग मानी जाती है। तो क्या वह भूतिया है? अंग्रेज़ों के टाइम पर एक अंग्रेज़ कार्ला बेरोग नाम का इंजीनियर हुआ करता था, लेकिन आपको तो पता होगा कि शिमला में इतने बड़े बड़े पत्थर हैं, तो उस कर्नल इंजीनियर ने उन पत्थरों को काटने के लिए बड़ी बड़ी मशीनों का उपयोग किया था। कुछ केमिकल की मदद ली थी, उन पत्थरों को तोड़ना प्रारंभ कर दिया, परंतु उन पत्थरों को तोड़ा ना जा सका, जिसके चलते सरकार ने कर्नल इंजीनियर पर पैसा बर्बाद करने का केस दर्ज कर दिया। उन्हें काफ़ी बुरा भला भी कहा गया। फिर कर्नल हर रोज़ अपने कुत्ते के साथ टहलने जाया करते थे। फिर जिस दिन उन पर केस हुआ था उसके अगले दिन सुबह वह अपने कुत्ते के साथ फिर से टहलने के लिए गए, परंतु उस दिन उन्होंने अपने आप को टनल के सामने गोली मार के आत्महत्या कर ली। जिस जगह पर उन्होंने आत्महत्या की थी वहां पर पैरोग पाइन वुड नाम का आज होटल बना हुआ है तथा उस इंजीनियर की लाश वहां पर खून से सनी हुई पड़ी थी और वहां पे कोई भी नहीं था उन्हें बचाने के लिए सिवाय उस कुत्ते के बजाय। उस कुत्ते ने ही अपने मालिक को गोली मारते हुए देखा था। फिर कुछ समय बाद वहां पे कुछ लोग आए, फिर उस कर्नल की लाश को आधे अधूरे बने हुए टनल के सामने दफना दिया गया। फिर जिसके बाद वह टनल फिर से सन उन्नीस सौ में बनना प्रारंभ हुई थी। फिर जिसके बाद वह टनल 1930 में जाकर कंप्लीट हुई। इस टनल को बनवाने का काम एच एस हेलिंगटन और स्थानीय वहां के बाबा भालकू को सौंपा गया और इस टनल को बनवाने के लिए आठ लाख रुपए भी खर्च किए गए और इस टनल का नाम उस कर्नल के नाम पर रखा गया। फिर उसके बाद वहां के स्थानीय लोग उस टनल के अंदर से भयानक डरावनी आवाज़ें आया करती थी और उस टनल में कहराने की आवाज़ भी सुनाई देती थी, जिसके की वजह से यह पता चलता है कि यह टनल काफ़ी खतरनाक और भूतिया है।